तो राहमुचरित मानस में साथ कांड है और पहला कांड है बाल कांड कौनसा कांड है पहला बाल कांड में नौ श्लोक मंगलाचरण में के पहले मंगलाचरण के स्लोक में मास्रस्वती की वंदना गडेश जी की बाद में वंदे बाणी बिना ये को बाणी यानी स्रस्वती कोई हमसे पूछे के स्रस्वती की वंदना क्यों बहुत से लोग कहते गोष्वामी तुलसिदाश जी नारियों के व्रोधी थे एक चौपाई को लेकर धोले का बाल सुद्र पर सुनारी सकल ताड़ना के अर्धिकार तो बोले इस्त्रियों के ब्रोधी ना ना गोष्वामी जी इस्त्रियों के पक्षधर हैं माताओं के पक्षधर हैं और पहले स्लोक में इसलिए गोष्वामी जी ने माताओं की बंदना की है मा कौन है शरस्वती जहां नारियों की पूजा वहाँ देवता वास करते है भारत हमारा माताओं का पूजक है मेरे माई बाप भारत हम उस भूमी से है जहां पर्थवी को भी माता कहते और देश को भी माता कहते भारत माता हमारी या माताओं की पूजा है बहुत से लोग कहते हैं आप मैमा क्यों गाते हैं भारत धन से जरूर संपन रहा होगा खबर नहीं आज है या नहीं मुझे खबर लोग मुझसे पूचे के भारत विश्वगुरू क्यों था भारत संसकारों के धन के कारण बेश्वगुरू था है रहेगा जहां इस्त्रियों में मा के दर्शन भारत करता है कोई इस्त्री नहीं के लिए मा हमारे भारत के अद्भुत संत श्वामी विवेका नन सिकागो के धर्म सम्मेलन में गए अथारा घंटे तक प्रवचन दिया अथारा घंटे अभी जो यहां की मेर अंगरे जाई थी तो वो कह दहीं थी बहुत I like you smile ऐसा कुछ बोला था लवली है खबर नहीं वो क्या बोली जो भी वो आप समझो न तो वो बोल नहीं थी अब उन्हें क्या बताएं हमारे भारत का तो सत्त का उपासक मुश्कुराता ही है प्यारे जो सत्त का उपासक हो तब मुश्कुराता है स्वामी विवेकानन जब सिकागो के धर्म सम्मेलन में उद्वोधन कर रहे ते अठारा घंटे तब पहला सब्द था उनका वर्दर्स एंड सिष्टर्स जब अठारा घंटे प्रवचन कर लिये बहुत दिनों तक उनकी ख्याती पहुँची और बुरा मत मानना भारत बिचित्र देश भी है बारत में लोगों की नजर उस ब्यक्ति पर तब पहुँची है जब विदेशों में वो पहुँच जाए तब तक स्वामी विवेकानन्द के उपर कसी की दर्ष्टी नहीं थी बाद में दर्ष्टी पड़ी स्वामी विवेकानन्द 18 गंटे बोलने के बाद जब ख्याती पूरे यूएस में पहुँच गई शिकागो अमेरिका में यह न शिकागो में जब धर्म सम्मेलन हो गया तो वहां की एक मा एक इस्त्री उनके पास आती थी जवान युवान आकर के कहती है स्वामी जी उसने अपनी अंग्रेजी में बात की स्वामी जी I like you मैं आपको बहुत पसंद करती मैं चायती हूँ कि आप मेरे साथ संसर्ग करो ताकि मुझे आपके जैसा तेजवान बड़ा सुन्दर सा पुत्र हो आप मेरे साथ संबंद बनाओ धन्य हैं हमारे भारत के रिसी धन्य हैं मेरे भारत की परंपरा धन्य हैं मेरे भारत के संसकार मुझे कुड़ाते हुए स्वामी विवेकानन ने का मा खबर नहीं मैं तुम्हारे साथ संबंद बनाओ संसर्ग करूँ तो तुम्हें पुत्र हो या ना हो पुत्र होगा तो जरूरीनी मेरे जैसा होगा कहां तुम 18 वर्स तक इंतिजार करोगी पालन पोशन करोगी उसकी रक्षा सुरक्षा करोगी एक काम करो आज से तुम हमारी माँ हम तुमारे बेटा कहानी खतम हमारे भारत के रिष्यों की सुन्दरता है साब लोग कहते भारत में क्या है हमारे भारत में यही संसकार तो परम धने यत्रनारियस्तु पुज्यंते यहां नारियों की पुजा है भारत में हमारा भारत व्रक्षों की पुजा करता हमारा भारत जीवों में भी भगवान के दर्शन करता हाती में गजराज के दर्शन, गडेस के दर्शन हम लोग जीवों में भी बेल में हम लोग नंडी के दर्शन करते हम लोग गाए में मा के दर्शन करते विस्वकी मा गाए है विस्वकी मा के दर्शन करते हम लोग अपने देश में भारत मा के दर्शन करते लोग कहते गोश्वामी जी नारी विरोधी थे हम कहते थे गोश्वामी जी जैसा कोई इस्त्री पक्षधर हुआ नहीं वर्नाना मर्थ संधानाम रसानाम छंद सामपी मंगलानाम चकरतारो वंदेवानी नायो पहले श्लोप में श्रस्वती की बंदना भगवान गडेश की बंदना गडेश जी की बंदना कोश्वामी जी कर रहे हैं प्रणाम कर रहे हैं गडेश जी कोई धन्याम ववानी संकरो वंदेवानी श्रिद्धा विस्वासरू पड़ो याभ्याम विनान पस्यत्ती सिद्धा स्वांता स्थमिश्वरम दूसरा अचलोग रामिचरत मानस बालकाट सिद्धा और विश्वास के स्वरूप मा पारवती जी और सिव है यहाँ जो पूजा की पारवती जी की और सिव की गोश्वामी जी ने सृद्धा और विश्वास रूप में पारवती जी है सृद्धा बोले बाबा है विश्वास और सृद्धा के विना विश्वास अधूरा है अच्छा सृद्धा हो बहुत सृद्धा हो पर विश्वास ना हो तो क्या भगवान की कृपा होगी बोलो ना अच्छा केबल विश्वास हो, शृद्धा ना हो, तो क्या खरपा होगी, श्यू प्रशक्ति दोनो जरूरी है, इसलिए दूसरे इसलोक में गोश्वामी जीने, बबानी संकरो अंदे, शृद्धा विश्वास रूपेडो, दोनो जरूरी है, इसलिए दोनो को प्रणाम दे, मंगला चराने, तीसरा आश्वास हो, शृद्धा राम गुनिग्राम, फुन्यारन विहार नौ, वंदे विसुद्धि विज्ञानौ, कवीश्वर कपीश्वरौ, इसलोक में, श्री सिता राम जी भगवान के गुरूरूपी चर्त्र में बिहार करने वाले, दो लोगों की बंदना की, कवीश्वर और कपीश्वर, कवीश्वर कौन है, कवीश्वर है, बालिमी की ची, कपीश्वर कौन है, कपीश्वर है, हन्माल जी, अंगली बंदना, उद्भाव इस्तति संहार कारनिम, कले सहारनिम, सर्विस्रे अस्करिम सीताम, तो हम राम वल्लभाम, पांचमे श्लोक में स्री जानकी जी को प्रणाम किया वंदेहम तमसे सिकारण परम राम अख्यमी सम्हरिम छटमे श्लोक में राम जी की बंदना मंगला चरण में भी गोश्वामी जी ने साथ नौ लोगों की बंदना थी साथ श्लोक में गोश्वामी जी ने साथ इश्लोक मंगला चरण में हैं और कांड भी साथ हैं पर बंदना नो लोगों की करी गोश्वामी जी ने प्रणाम नो लोगों को किया नो लोगों को प्रणाम करके भी गोश्वामी जी ने सबसे मद्ध में गुर्देव को रखा, किसको रखा? अच्छा, नौलोग कौन है जिन जिन को बंदना की? पहले, शरस्वती गनेश दूसरा तीशरा, भगबान भोले बाबा चौथा किसको प्रणाम किया? भवानी यानि मा पारवती पांचमा किसको प्रणाम किया? गुरू छटमा किसको प्रणाम किया? कवीश्वर यानि बालमीक जी साथमा प्रणाम किसको? कपीश्वर, कपीश्वर यानि हनमान जी आठमा प्रणाम किसको है? मा जानकी जी नौमा प्रणाम किसको है? नौमा प्रणाम गोश्वामी जी ने भगवान राम जी को किया लेकिन इस नौ प्रणाम में आप जड़ा अनभव करना मद्ध में गुरू को रखा किसको रखा वंदे बोध मयम नित्यम गुरुम संकर रूप अच्छा गुरू को मद्ध में क्यों रखा मेरे पागलो जो स्रिष्ट होता है वो मद्ध में होता है बीच में होता है मानो जिन्दगी में को इस तरब जीओ चाए इस तरब जीओ लौकिक जगत में जीओ या अध्यात्मिक जगत में जीओ राम में जीओ या काम में जीओ संसार में जीओ या अपार मैं जीओ आप दोनों में से किसी भी जगह जिन्दगी जीना बीच में गुरू को रखना तभी जिन्दगी में आनन्द आएगा